सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आप सबको पता है आज के टाइम पे ईवी बैटरीज काफ़ी ज़्यादा आगे पॉपुलर हो रही है। इसी को देखते हुए काफ़ी सारे इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा बुलिश हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर को लेके। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं तीन ऐसे ऑटोमोबाइल सेक्टर के बारे में जो कि आने वाले टाइम पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर ग्रोथ दिखा सकते हैं। बात करेंगे स्टॉक के फंडामेंटल्स के बारे में, साथ में एंड में बताऊंगा कि खुद motilal oswal ने इन तीनों स्टॉक्स के प्रति कौन सा टारगेट अनाउंस किया है। तो अगर आप भी ऑटोमोबाइल सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या फिर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं या फिर एक अच्छा रिटर्न कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बट उससे पहले ऐसी वीडियोस रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। So let's move to the point. Then सबसे पहले नंबर पर जो स्टॉक आता है वो हमारा Mahindra C I E automotive limited. बात करें कंपनी के बारे में तो कंपनी बेसिकली कंपोनेंट्स को मैन्युफैक्चर एंड सेल करती है all over the India and globe. बात करें कंपनी के कुछ की इंपॉर्टेंट रेशोज के बारे में तो टेन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, पी रेशो आपको सेवनटीन का देखने को मिल रहा है, आर ओ सी कंपनी का इलेवन का है, एन आर ओ ई आपको सेवन पॉइंट एट का देखने को मिल रहा है। बात करें कंपनी का ओ पी एम मार्जिन के बारे में तो वह लगभग इलेवन पॉइंट टू का, जो कि अच्छा माना जाता है as compare to the industry level. इसके अलावा बात करें कंपनी के ऊपर टोटल डेप्ट की तो वह लगभग बारह सौ करोड़ का, फ्री कैश फ्लो कंपनी का पाँच सौ करोड़ है और पर एनम कंपनी जो रेवेन्यू अर्न करती है वह लगभग चार सौ करोड़। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कंपनी काइंड ऑफ अपने डेप्ट को ईजिली मैनेज कर सकती है। साथ ही साथ बात करें कंपनी के डेप्ट टू इक्विटी रेशो की तो वो भी आपको जीरो पॉइंट टू थ्री का देखने को मिल रहा है, which is kind of good. अगर आप बात करें इंडस्ट्री के लेवल से तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। बात करें कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में तो यहाँ पे आप देख पा रहे ये रहा जून क्वार्टर का रिजल्ट, ये मार्च क्वार्टर का है, ये पिछले साल के जून क्वार्टर का देखने को मिल रहा है। सत्ताईस सौ करोड़ का कंपनी ने ऑल टाइम हाई पे अपने रेवेन्यू को अर्न करा है as compare to the previous quarter और पिछले साल के क्वार्टर वन के कंपैरिजन में काफ़ी हाई है। सीधा बात करते हैं नेट इनकम की तो नेट इनकम कंपनी का आया लगभग वन एटी नाइन करोड़, जो कि प्रीवियस क्वार्टर एंड पिछले साल क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है। इसके पीछे का जो मेन रीज़न है वह है कंपनी ने अपने सेल्स में काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है और उसको मिनिमम एक्सपेंस में पूरा करने की कोशिश की है। साथ ही साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कंपनी ने अपने अदर इनकम से भी काफ़ी अच्छी रेवेन्यू अर्न करा लगभग थर्टी सेवन करोड़, जो कि प्रीवियस क्वार्टर और पिछले साल के क्वार्टर वन के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा है। ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। देन बात करते हैं कंपनी के होल्डिंग पैटर्न के ऊपर तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लगभग सेवेंटी फोर परसेंट की प्रमोटर्स की होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड की होल्डिंग सेवन परसेंट की देखने को मिल रही है, D I I zero point four percent, इसके अलावा फॉरेन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग आपको सिक्स परसेंट की देखने को मिल रही है, रेस्ट आपको रिटेलर्स देखने को मिल रहे हैं लगभग टेन परसेंट। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं kind of good holding pattern आपको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर हम बात करें कंपनी के फोरकास्ट के बारे में तो out of six analyst almost sixty three percent analyst ये कहते हैं कि आपको स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देनी चाहिए। देन एट द एंड हम बात करें कंपनी के टारगेट के बारे में तो उसके लिए मैं बोलना चाहूँगा प्लीज़ वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि मैं एक ही साथ तीनों स्टॉक्स के टारगेट आपको इकट्ठे बता दूंगा। बात करें हम अपने नेक्स्ट स्टॉक के बारे में तो हमारा नेक्स्ट स्टॉक है एक्साइड इंडस्ट्रियल लिमिटेड। आप सबको पता होगा ईवी बैटरीज मैन्युफैक्चर करती है और इसकी मेनली जो आता है यहाँ पे सेवेंटी फोर परसेंट यहाँ पे ईवी बैटरीज के सेगमेंट से ही आता है। और अभी के टाइम पे आपको पता होगा ईवी कार्स का कितना ज़्यादा क्रेज चला है और लॉन्ग टर्म में ऑटोमोबाइल का यही फ्यूचर होने वाला है। तो उसको देखते हुए इस कंपनी के पास एक काफ़ी बड़ा स्ट्रॉन्ग हैंड है, क्योंकि इसकी काफ़ी अच्छी प्रेजेंस ऑलरेडी मार्केट में बनी हुई है। बात करें कंपनी के मार्केट कैप की तो यहाँ पे लगभग तेरह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, पी रेशो टू पॉइंट नाइन का देखने को मिल रहा है, आर ओ सी आपको कंपनी का फोर्टी नाइन का, एन आर ओ ई आपको फोर्टी एट का देखने को मिल रहा है।
इसके अलावा बात करें कंपनी के ओपीएम की तो वो टेन का है। कंपनी के ऊपर टोटल डेप्ट देखने को मिल रहा है 520 crore. Free cash flow minus में है 603। ऐसा इसलिए होता है जब कंपनी अपने आप को एक्सपेंड कर रही होती है तो यहाँ पे आपको फ्री कैश फ्लो माइनस में देखने को मिलता है, but it is not a big concern. बात करें कंपनी के पर एनम नेट प्रॉफिट की तो लगभग साढ़े चार हज़ार करोड़ का कंपनी रेवेन्यू अर्न करती है। तो आप ओवरऑल कह सकते हैं कंपनी को काइंड ऑफ डेप्ट फ्री है, क्योंकि कंपनी का डेप्ट इक्विटी रेशियो भी देखेंगे पॉइंट जीरो फाइव का देखने को मिल रहा है। एंड आई होप आप लोगों में से काफ़ी लोग इस चीज़ को देख के कंफर्टेबल होंगे स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने के लिए। देन बात करें कंपनी के हम क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में, तेरह कंपनी का जून क्वार्टर का रिजल्ट, ये मार्च क्वार्टर का रिजल्ट है, यानी पिछले साल के जून क्वार्टर का रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी ने चार हज़ार करोड़ के यहाँ पे अपने ऑल टाइम हाई पे सेल्स की है। देन इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की तो वो लगभग आपको देखने को मिल रही है दो सौ बीस crore. As compare to the previous quarter काफ़ी कम है, क्योंकि उसके पीछे का जो रीज़न है आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे अदर इनकम्स में कंपनी ने काफ़ी अच्छी यहाँ पे रेवेन्यू अर्न करा था मार्च में, बट ये once in a blue moon हुआ है, क्योंकि हर बार ऐसा रेवेन्यू अर्न नहीं करा गया, तो हम इसको इतने ज़्यादा बड़ा कंसर्न नहीं लेंगे। अगर हम कंपेरिजन करें प्रीवियस ईयर के क्वार्टर वन से तो उसके मुकाबले कंपनी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखाई है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर आप लेके चलेंगे तो काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि मैं चाहूँगा कि ऐसे प्रॉफिट अगर कंपनी रेगुलर बेसिस पर अर्न करे तो ये कंपनी के लिए और भी ज़्यादा अच्छी बात हो सकती है। बात करें कंपनी के अगर हम होल्डिंग पैटर्न के ऊपर तो लगभग 45% की प्रमोटर्स की होल्डिंग है, 7% की mutual fund, D I I ten percent, foreign investor ten percent, rest आपको रिटेलर्स देखने को मिल रहे हैं 25%। आप देख पा रहे हैं टिकर टैक्स की सारी चेकलिस्ट को कंपनी ने यहाँ पे ग्रीन सिग्नल दिया है, तो ऑलमोस्ट कंपनी इन्वेस्टमेंट के लिए पूरी रेडी देखने को मिल रही है। Out of 17 analyst almost 82% analyst ये कह रहे हैं कि आपको स्टॉक को बाय करना चाहिए। बात करें कंपनी के टारगेट के बारे में तो वो आपको वीडियो के एंड में पता चल जाएगा। देन एट द एंड हम बात करते हैं हमारी लास्ट कंपनी के बारे में, तो वो और कोई नहीं टाटा मोटर्स है। जी हाँ, आपको सबको पता होगा टाटा मोटर्स टाटा ग्रुप की काफ़ी बड़ी कंपनी है एंड लॉन्ग टर्म में मार्केट में ऐसे काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स हैं जिसको इस कंपनी के प्रति होप बनी हुई है। काफ़ी सारे ईवी सेक्टर्स में कंपनी आगे निकल रही है, साथ ही साथ टाटा पावर्स इस चीज़ को देखते हुए काफ़ी अच्छी तरीके से अपने आप को डेवलप कर रही है। तो ये दोनों कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से एक दूसरे के ट्रांसपेरेंट में काम कर रही है एंड लॉन्ग टर्म में मेरे हिसाब से दोनों ही कंपनियां अच्छी तरीके से रिटर्न दे सकती है। बट क्योंकि मेरे को एक कंपनी के बारे में समझाना है इसलिए मैंने आज टाटा मोटर्स चुनी क्योंकि ये ऑटोमोबाइल सेक्टर से ज़्यादा रिलेट करता है। बात करें कंपनी के मार्केट कैप की तो वह लगभग one lakh sixty five thousand. P ratio आपको यहाँ पे मेंशन देखने को नहीं मिल रहा, मे बी कोई ग्लिच है। आर ओ सी की बात करें कंपनी के यहाँ पे 1.4 का देखने को मिल रहा है and R O E minus twenty two का। कंपनी का ओ पी एम मार्जिन यानी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आपको 7 का देखने को मिल रहा है। डेप्ट कंपनी का लगभग one lakh forty six thousand है। फ्री कैश फ्लो कंपनी का माइनस में चल रहा है। इसके अलावा net income company per annum loss book करती है वो लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ का। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं आपको गुड होल्डिंग पैटर्न यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। बट टू बी ऑनेस्ट बोलूँ मेरे को लॉन्ग टर्म में कंपनी का फ्यूचर ब्राइट इस वजह से दिख रहा है क्योंकि अगर हम बात करें ईवी सेक्टर में तो इंडिया के अंदर हर तीन में से दो कार टाटा मोटर्स की होती है। तो आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट कंपनी ने एटी परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर एक्वायर कर रखा है। देन अगर हम बात करें कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में तो यहाँ पे आप देख पा रहे।
71,000 करोड़ का कंपनी का सेल्स है जो कि प्रीवियस क्वार्टर के मुकाबले कम है, हालांकि लास्ट ईयर के क्वार्टर वन के मुकाबले अच्छी देखने को मिल रही है। बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो लगभग कंपनी ने 5,000 करोड़ का लॉस बुक करा है as compare to the previous quarter. यहाँ पे आपको बड़ा लॉस देखने को मिल रहा है एंड अगर पिछले साल के क्वार्टर वन से कंपेरिजन करें तो भी आपको लॉस में कोई कमी देखने को नहीं मिल रही, लॉस बढ़ ही रहा है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं ये चीज़ भी आपको थोड़ा सा नेगेटिव सेंटीमेंट दे रही है। देन अगर हम बात करें कंपनी के यहाँ पे होल्डिंग पैटर्न के ऊपर, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट 46% होल्डिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है प्रमोटर्स की, जिसमें से 0.85% प्लेज्ड है, यानी कि गिरवी होल्डिंग है। बात करें कंपनी के म्यूचुअल फंड की तो वो लगभग 6% है। इसके अलावा डीआईआई की लगभग 8% है, फॉरेन इन्वेस्टर्स की देखने को मिल रही है 13% एंड रिटेलर्स की आपको 24% देखने को मिल रही है। देन बात करें कंपनी के फोरकास्ट के बारे में तो out of 29 analyst almost 79% analyst ये कहते हैं कि आपको स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में जगह देनी चाहिए। देन अगर हम बात करें खुद motilal oswal ने इन तीनों स्टॉक्स के प्रति कौन सा टारगेट अनाउंस किया, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं महिंद्रा सी आई को आप बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड 283 में। टारगेट प्राइस जो दिया गया है वो है लगभग 315 का। इसके अलावा अगर हम बात करें एक्साइड इंडस्ट्री लिमिटेड की, तो उसको आप बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड 161 के करीब। टारगेट जो इसे दिया गया है वो है लगभग 200 का। देन अगर हम बात करें टाटा मोटर्स की, तो आप इसे बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड 465 में। टारगेट जो दिया गया कंपनी का वो है 520 का। तो मैं आशा करूंगा आपको वीडियो और वीडियो की इन्फॉर्मेशन दोनों ही पसंद आई होगी। किसी भी स्टॉक के प्रति अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो एक बार अपनी तरफ से ही कंपनी के फंडामेंटल जरूर चेक करिएगा। सो जल्दी मिलते हैं दोस्तों ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी टॉप 5 पीएसयू स्टॉक्स वाली वीडियो आप जरूर देखिएगा, जिसे खुद जाने से पहले मिस्टर राकेश झुनझुनवाला जी ने हमें रिकमेंड करा था एंड खुद motilal oswal जी ने इनमें टारगेट अनाउंस किया। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए you can watch this video.